कि वर्य गुड मॉर्निंग तो अलव यू आइंग विडियो फॉर आपके सामने लेकर आ रहे हैं जो अलड़ी हो चुकी हैं मेरे 12 वीडियो कंप्लीट हुए हैं हो सकता है उसमें से आपने बहुत सारे वीडियो नहीं देखे हूं आप वापस जाके देख सकते हैं लेकिन उन सब को ना देखने के बाद भी आप मैं जो आज आपके सामने लेकर आया हूं इस वीडियो को आज के वीडियो को देखते हैं आप तो आपके दिमाग में बहुत सारे वर्ट्स एकी बार में आ जाएंगे तो आये let's have a look and try to pick up what we have done from a long span from the first video till now and if you think you can pick up words by the class which I am going to give you today then let's see how much I can teach you I'd me up to do baton a jar on walkie daily life में आपको बहुत help करने वाला है और मैं आपको कुछ tricks भी बताऊंगा जिससे आपको यह लगेगा कि words जो हैं बहुत ही easy हैं और words को easily पढ़ा जा सकते हैं ठीक है और साथ साथ उसको पढ़कर आप खुद बखुद यह सोच सकते हैं कि words hard हमारे लिए नहीं है हम सब यह जानते हैं कि हमारे English हमारे लिए tough नहीं है लेकिन English words की कमी के कारण hard होती जा रही है और उसका सही process यह है कि हम बार बार उसको पढ़ें reading sessions करें और उसके बाद भी कुछ students का यह सोचना है कि हमें sinos, zentoniums, one word substitution याद करने के बाद भी बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आती है तो हम लोग आज उस तरक को उस logic को clear करेंगे और उस logic को clear करने के बाद हम यह देखेंगे कि हम कितने words को समझ पा रहे हैं देखिए sentence बनाना यह आपकी regular practice होनी चाहिए मैंने इससे पहले की वीडियो में बताया था कि time to time आप use कीजिए अपने circle में use कीजिए बात कीजिए हिंदी बोलते हुए English शब्दों को लाइए जिसको मैंने implementation का नाम दिया था जिससे आप English के साथ आपकी हिंदी में English का जो आना होगा वो अपने आप एक नई language को जन देगा और आपके अंदर एक confidence लाएगा सो हम लोग बहुत सारे words कर चुके हैं बहुत छोटे छोटे रूट्स प्रेफिक्स और सफिक्स के साथ हम लोग बहुत सारे words लेके आए हैं मैंने sentence के हिसाब से आपको classes करवाई हैं आगे कुछ वीडियो आप देखिए और अगर आप उसको लेके चलते हैं तो आपके पास क बहुत सारे words आपके mind में आ सकते हैं लेकिन एक ही logic है कि वह उसको आप यूज करें बार बार लिखने में बोलने में प्रैक्टिस करें मैं इंग्लिश बोलने की बात नहीं कर रहा हूं आप हिंदी बोलते हुए इन शब्दों का यूज करते हैं तो आपके लिए बहुत ला यहीं ध्यां देजिए प्रेश इप हुद्फ यूर फूट तो मैंने आपको क्या सिखाया था फूट कहां से आया है पैड़ से हम लोग क्या मिला फैडल मिला सो हम प्रेश करते हैं किससे जब भी हम कोई बाइक तो कार या सैकल चलाते हैं तो उसका ब्रेक पैर हमारा कहां नहर रहता है पैर के पास आता सो ब्रेस इट विश्ओर फूड पैल कमोवीर पैडल बोलते वसी तरह से जो पैदल चलते हैं उनको क्या बोलते है उसी तरह से गल से अना हमारे पास एक मत्री auto है जो स्टैन्ड चिसको लुक कहते हैं या फिर स्टैचू देखा को आपने बुथ देखा को Chad讓 तो वो कहा रहता है हमेशा हो हम लोगके अगर किसि को भी हां या स्टैच्व को खडा देखते तो इस पर खड़ा रहता था थो यह रहां है तो छे हैं चे और अब भी फूट से आ रहा है पेडस्टल भी फूट इसका मतलब हम हम उस चीज को निम्न मतलब उसके नीचे के इस तर से बात कर रहें नेक्स्ट आते हैं लोग टूफीट अब हम लोग टूफीट पर आ रहे तो फूट हो गया पैड़ अब हम लोग आ रहे हैं पैड़ का base wor Awards यहां पर ध्यान दे सकते हैं यहां पर किये रूट है यह पर यह एक रूट है जो प्रम यह होटा है यह प्रविक्स कितर्ब कर रहा है यहां पर हम लुग सब के सामने में एक निया प्रेफिक्स को तो हम लोग दो लूlast किया होता है टू हो तहरो मैंने क्या बोला तू फीट सोफ़ीट तो फीट कौन हो सकते हैं हम लोग हो सकते भाइपेड हम लोग दो पेर हो में खड़ा देटि तो यूमें बींग्स addicted इकोल क्वाइप्ट आगे बढ़ते हैं उसी तरह से हम लोग कहानी को आगे बढ़ आते हुए अभर पर आते हैं तो व Katherine that Aichen atenges को अधर क क्लोज't ग्रीग का कि क्लोज शब जिसका मतलब वील होता है वहां से आया था कि बाइ मन्स डू मिन्स सैकल सूटू वील्स वाली चीच को क्या बोलते हैं बाइस इकल बोलते हैं यह दरेकिए तुविल बाइसने उसी तरह से तू फोकसस यसकी रहेंगी जिस तरह अलग-अलग फोकसस रहेंगी जैसे आप दा आप मेरे चश्मे को देख रहे हैं इसमें द लगे हुए ऐसे ही ग्लास जो अलग-अलग फोकस इस मारेंगे उनको हम टूफोकस इस तो हम उसको क्या बोल सकते हैं बाइफोकल बोल सकते हैं उसी तरह से अब हम आगे बढ़ाते हुए तो यह था हमारा पैड का लेवल जिसमें लोग पैडल पैडिस्ट्रियन पैडस्टल बाइपेड़ बाइसाइकिल बाइफोकल तक काम किये यह था हमारा पैड का लेवल अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ते हुए हम लोग आएंगे अब बाइक लेवल पर बइस सुरू हो गया है तो मैंने बोला यूमन मिंस क्या है बाइपेड है ठीक है अगर salary मिलती है तो हम उसको bimonthly बोल सकते हैं उससे तरह से bimonthly के साथ साथ हम लोग यहां देख सकते हैं यह देखिए every two months तो bimonthly हो गया every year तो हम लोग हर साल board exam देते हैं final exam देते हैं तो year word कहां से आया था इनस से आया था इनस का मतलब year होता है रखेंगे एक चीज़ होती है जो एक पूरे साल में होती है तो उसका हम लोग भाई बाइं मंथली मंथ लेवल पर और semi-annual by-annual आपको याद होगा हमने क्लास में बताया था तो मैंने उसका discussion नहीं किये बहुत ईजी है तो semi-annual और by-annual मतलब six month के gap gap में जो हम करते हैं तो वो कहां से आया था अन्वल से आया था इसी जगह हम एक और वर्ड लिग देते हैं आपके लिए semi-annual ठीक है या फिर by-annual तो by-annual और semi-annual कब होगा year से आएगा semi means half and by means two तो हम जो half yearly करते हैं six months six months का जो काम होता है उसको semi-annual बोलते हैं इसलिए देखेगा आप semester बोला जाता है उसी तरह से by-annual आगे बढ़ते हैं happens every two year अब सालों में होता है ठीक है अब हम लोग कुछ चीजें एक साल में किये अब कोई भी चीज होगी जो दो सालों के बाद होगी हर दो साल के बाद जब कुछ होगा उसके लिए मैंने आपको रूट दिया था इन एन उके मैंने कौन सा रूट दिया था इन उससे हम लोग क्या बनाते एनियल तो जब टूइए उसको क्या बोलेंगे बाइए नियल तो बड़े बड़े फॉरिंग बहुत बड़े बड़े कंपनी हैं जो हैं कॉर्परेट सेक्टर जो हैं हम लोग को बाइए एनियल सैलरी देती हैं दो दो साल का पैकेज होता है और लोग को बाइनियल किसी-किसी जगह में कौ कौर्ड बन सेशन भी चलता है चार-चार साल बाद सरकारे बनती हैं पांच-पांच साल बेंगे तो यहां पर हम लोग देख रहे हैं फूर यह को क्या बोलेंगे क्वाडरी नियब बोलेंगे तो हम लोग यहाँ पर आन्वल बायमन्तली सेपेनियन वेल बाय इनियल को यह और आपका एनूवल वर्ड से एनस वर्ड से आयु हुए वर्ड्स अम हम लोग पैड कम्प्रीट किए बाइयन वड ऑन वक्प्रीट कि अब हम लोग चल रहे हैं छोटे मोटे लेवल उपर जिसको हम लोग डिस्टन्स के साफ से बात करेंगे तो कोई भी दूर वाली डिस्ट लिए जो डिस्टेंस को बता हो और फोन मिन्स सांद अब हम लोग देखते हैं वंसाइड अब लोक साइड पर आ ठीक है तो साइड का जब भी वर्ड आएगा तो उसके लिए वर्ड आपको युस करना है लेटर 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 तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे यूनी लैटरल जब हम एक तरफा बात करेंगे तो उसके लिए क्या होगा यूनी लैटरल और अगर हम दो तरफा बात करेंगे तो हम क्या बोलेंगे बाइलाटरल जैसे हमारे लोसी जो हिंडिया और पा स्कार देखा होगा valeur रेक्टैंगल देखा होगा स्क्वार और रेक्टैंगल को हम लोग क्या बोल सकते हैं अ क्या सकते हैं तो यहां से इंस उन भाश्चा फॉर यहां से हम लोग क्लियर कर लिए अब भाशा पर आएंगे हम लोगों ने हम लोगों ने देखा था linguistics लिंग्वा लिंग्वा टंग और language के लिए यूज होता है और हम लोग उससे वर्ड बनाना सिकते तो लिंग्वा से वर्ड कहां से आया क्योंकि भाषा का प्रयोग कर रहें तो लिंग्विस्टिक्स हम किसको बोलते हैं science of language भाषाओ के विज्ञान को क्या कहते हैं लिंग्विस्टिक्स करते हैं ठीक है आगे बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं उसी तरह से भाई ट्राय हम लोग जो यूज करना सिखें तो हमारा यहां पर तो बाइट लिंग्वल हो गया एक इनसान बाषाओ हैं जैसे हम लोग चैось ली और लांज फोर सकते हैं we offer कहीं आपको मैं इंग्लिश बोलते हुए समझाता हूं फिर मैं हिंदी भी बोलता हूं तो आयम बाइलिंग्वल टीचर आइकन टीच इन टू लाइंगविज़ तो आ अब हम लोग आ रहे हैं यह थो हमारी थी बाये ट्राइब यह सारे चीज़ें बहुत सिंपल अब लोकुष नहीं वर्ट ले क्या और वह नहीं वर्ट आपकी लाइफ में बोलने में लोगों को समझाने में बहुत हैल्प करें जैसे कि हम लोगों ने एक्स्ट्रो वर्ट वर् इंट्रेस्ट एंट्र आउट हों जिमका बाहर मुख्षिट हो वा क्या cigarettes उसी तरह से पस्ट सशी आशेड ओर्ट क्या एंट्र आइट कैल जो तो वो जो अकेले रहते हैं घूमसम रहते हैं उनको मेंट रोट नेक्स्ट टू मूज सम्थिंग लॉंग एफिशेंट लिविदाउट अब लोग एक्स्ट्रो एक्स्ट्रो पढ़ लिए अब उसमें से एक वर्ड आया हमारे पास एक्स एक्समिंस क्या होता आउट आपको मै लगों क्या हुआ कूश्धिब करते हैं टॉह था एक्स टाइब करते से और उसी तरह से होगा next one whose function is to speed up things अब ऐसे लोग भी है जो बहुत तेजगती में काम करते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे एक्सपडीटर बोलेंगे तो एक्स से हम लोग को बहुत सारे वर्ड मिल रहे हैं अब हम लोग आते हैं प्रॉंप रापिड विदाउट डिले कोई ऐसा भी होगा जो बहुत ही तेजगती में काम को तो उसको हम क्या बोलेंगे एक्सपडीटियस बोलेंगे नेक्स्ट अब हमारे पास कुछ ऐसे जौब है जहां पर हमें काम करना है लेकिन स्ट्रेस लेकर नहीं करना है मेरे पीछले वीडियो में आप जरू देखिए इस तरह की क्लासिस आपको बहुत कॉन्फिदेंस आएगा सो वेल पेइंग जॉप को हम क्या कहते हैं सिनिक्योर बोलते हैं यह सिन मतलब सी ऐसा या नि मैं आपको शौट में बदा रहा हूं विडाउट और क्योर्मिंश केर सो वर्ड और जॉब विचीज नॉट विट लॉट आफ केर सो वी विल टेल इट सिनिक्योर नेक्स्ट साल ने पैडीक योर्ड लिए पैर के लिए पैड आ खिर के लिए और लिक यह रागै सो पेडीक योर उस्तरह से टूगिट्व इंद वे आफ सम्थिग इंपैड अगर हमारे रास्ते में कोई चीजी रूट बनती है मिंस इन होता है पैड मेंश फूट होता है थो इमपैड उसी तरह से obstacles और obstruction को हम impediment बोल देते हैं लास्ट वर्ड मैंने छोड़ा है आपके लिए यह देखिए हम लोग यह भी बोल सकते हैं केर ओफ हैंड्स को क्या बोलेंगे मैंनिक्योर बोलेंगे तो यह था आपका में वर्ड क्लास जो बहुत सारे वीडियो मैंने अपनी डिसकस की है expect करता हूं कि आपको यह वीडियो सारी क्लास का एक समरी फॉर्म मिलेगा और आप इसको देखेंगे तो आप बहुत कुछ सिखेंगे जरूर सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों को हेल्प कीजिए क्योंकि जो आप पा रहे हैं वो शायद बहुत लोगों को पता नहीं है all the best thank you